हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप ये जो देख रहे हैं ये सारा का सारा बफर प्लेट पैकिंग किया हुआ है और आज हम आप लोग को बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से कि कैसे आप कम पूंजी में बफर प्लेट की मशीन लगा के रोज़ के पाँच सात हज़ार रुपये कमा सकते हैं, वो भी घर बैठे। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि बफर प्लेट बनाने के लिए आपको ऑल इन वन का आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि हर कोई कहते हैं कि ऑल इन वन लें, हाइड्रोलिक मशीन लें, जिससे कि आपका बफर प्लेट अच्छे से बनेगा। लेकिन आज हम आप लोग को रियल वीडियो, लाइव वीडियो दिखाएंगे कि कैसे आप क्रेंक मशीन से
घंटे का 1200 से 1500 प्लेट बफर आप तैयार कर सकते हैं और इतना आप हाइड्रोलिक पे भी नहीं कर पाएंगे, ऑल इन वन पे भी नहीं कर पाएंगे, जबकि वो मशीन होता है महंगा, उसके बावजूद भी इतना आप उस पर नहीं बना सकते हैं जितना आप क्रेंक मशीन पे बना सकते हैं। इसीलिए ये हम लाइव वीडियो रिकॉर्ड किए हैं आप लोग को दिखाने के लिए कि बहुत भाइयों को शिकायत होती है क्रेंक मशीन से कि उस पर हम बफर प्लेट नहीं बना सकते हैं। और क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी बिल्कुल ए वन होती है, हाइड्रोलिक के मुताबिक होती है, ये नहीं कि हाइड्रोलिक से कम होता है, ऑल इन वन से कम होता है। इस मशीन का जो भी प्लेटें हैं, चाहे वो सिंपल हो या बफर हो, सब हाइड्रोलिक की बराबर के काम करके देती है ये मशीन। जितना हाइड्रोलिक में फिनिशिंग आता है उतना इसमें भी आता है। लोग बोलते हैं कि हाई क्रेंक मशीन पे बफर छितराया हुआ रहता है, फैला हुआ रहता है प्लेट, लेकिन अगर यदि आपको इन सब चीज़ों से डाउट हो तो आप मेरे पास आ कर के ये सारी चीज़ें क्लियर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बफर प्लेट का कि कितना फैला हुआ रहता है प्लेट और कितना टाइट रहता है। बफर प्लेट जो हम लोग बनाते हैं, जो आप वीडियो में देख रहे हैं, वो बहुत ही मेरा सेल है और अच्छी क्वालिटी है। अगर हम दिखा दें क्वालिटी तो ये हाइड्रोलिक को भी फैल कर देती है, पता ही नहीं चलता कि क्रेंक मशीन पे ये बना है कि हाइड्रोलिक पे बना है। लोग पूछते भी कि आप कौन से मशीन पे बनाए हैं, हम तो बता रहे थे कि भाई क्रेंक पे बना, लेकिन वो मानते नहीं है, बोलते नहीं आप झूठ बोलते हो। तो ये चीज़ संभव है कैसे? जब आपके पास इसके बारे में नॉलेज हो अच्छी तरह से और आप इस पे एक्सपीरियंस कर रखे हो, तो अगर आप नए हैं तो थोड़ी सी परेशानी होगी आपके साथ में, लेकिन धीरे धीरे आप सीख जाओगे। और अगर यदि आपको सीखना है तो आप मेरे पास आ कर के सीख सकते हैं।
मशीनें चलाना, बफर प्लेट हो चाहे जो भी हो। और हम लोगों को सजेशन यही करेंगे कि आप लोग मशीन ले तो सिर्फ और सिर्फ करेंक वाला double block bearing channel body में ले, सिंगल डाई, क्योंकि हाइड्रोलिक में कुछ नहीं रखा है, पैसे लग जाते हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जो कि उनके लिए उस चीज़ के लिए करते हैं, लेकिन हमारे हिसाब से, हम अपना बता रहे हैं, मेरे हिसाब से हाइड्रोलिक मशीन बेकार है। क्यों बेकार है कि इसमें प्रोडक्शन बहुत कम होता है, उसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है, उसके लिए हमें वोल्टेज की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, और इसमें ये सब कुछ भी नहीं है। इसमें बिल्कुल आराम है, कोई टेंशन नहीं है। आप इसमें कम पैसे से स्टार्ट कर सकते हैं। इतना ही कंपेयर कर लो कि हाइड्रोलिक मशीन अगर यदि आप कहीं से ऑल इन वन लेते हो तो आपको अस्सी हज़ार से लेकर के सवा लाख के बीच में आपको मिलेगा। और करेंक वाला अगर अच्छे खासे मशीन लेते हो डबल ब्लॉक के कितना भी हैवी मशीन, तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा तो पचास से पैंसठ के बीच में मिल जाएगा, इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो देखो आपकी, आपको वैसे ही बीस तीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है ये मशीन लगाने के बाद। उसके बाद इस मशीन में आपका जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा है, घंटे का बारह तेरह सौ चौदह सौ भी निकाल सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका स्पीड कितना है, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे हैं हम खुद इस पर बैठे हुए हैं और एक लगा रहा है एक निकाल रहे हैं, तो ये जितनी बार मशीन अप डाउन करेगा उतनी बार हमारा कट जाएगा। घंटे का मेरा इस मशीन का स्पीड है चौदह सौ पीस, तो अगर यदि हम कंटिन्यू इस पर काम करेंगे तो चौदह सौ पीस तो मेरा घंटे का निकल ही जाएगा। और चौदह सौ पीस निकलता है तो आप जोड़ लो कि आठ घंटे में कितना होगा। तो इस तरह से अगर यदि आप काम करते हैं तो कम पैसे में ही आप बफर थाली बहुत ही ईजी तरीके से बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए आपको हाइड्रोलिक मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। अब लोग क्वालिटी की बात करते हैं कि हाइड्रोलिक में क्वालिटी ज़्यादा आता है, इसमें क्वालिटी कम आता है, तो ये सारी बातें बेकार है, मूर्ख बनाने वाली बातें है। क्योंकि अगर यदि क्वालिटी की बात करें तो आप मेरे माल से कंपेयर कर सकते हैं और हाइड्रोलिक वाले माल से कि किसमें कितना क्वालिटी है, क्योंकि हमें तो नहीं लगता कि कोई क्वालिटी उसमें अलग होता होगा हाइड्रोलिक में, क्योंकि हम दोनों मशीन मेरे पास में है, हाइड्रोलिक भी है करेंट वाला भी है, लेकिन फिर भी हम हाइड्रोलिक नहीं चलाते हैं, ऑल इन वन नहीं चलाते हैं, हम सारा काम करेंट वाले पे ही करते हैं। क्योंकि सबसे बड़ा रीज़न है हमें हाइड्रोलिक छोड़ने का, मशीन होते हुए हम क्यों नहीं चलाते हैं, तो उसका जो कारण है प्रोडक्शन। हमें चाहिए प्रोडक्शन फास्ट, कि हमें घंटे में कम से कम पंद्रह सौ दो हज़ार पीसेस निकलना चाहिए सिंगल रोल पे। और हाइड्रोलिक में वो पॉसिबल नहीं है कि सिंगल रोल पे हमें घंटे का पंद्रह सौ और दो हज़ार निकाल के दे देगी, क्योंकि मेरे पास भी मशीनें पड़ी है और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कितना कौन सा मशीन स्पीड देता है। बेशक लोग कुछ भी बोल लें कि हम चार रोल लगा के चला लेंगे या हम पाँच रोल लगा के बना लेंगे, तो भाई साहब एक रोल की क्वालिटी और चार रोल की क्वालिटी सेम नहीं होगी।
अगर यदि आप दो रोल तीन रोल चलाते हो तो उसके लिए आपको एक लेबर एक्स्ट्रा और रखना पड़ेगा, जिसको छुड़ाने का काम करना पड़ेगा, क्योंकि चार पांच इकट्ठा काटने से आपस में चिपक जाते हैं दोनों प्लेट जो होते हैं, उसको फिर छुड़ा के देना पड़ता है, क्योंकि दुकानदार कोई भी आपसे वैसा माल लेगा ही नहीं कि उसको छुड़ा छुड़ा के वो काम करेगा। तो इस चीज़ के लिए अगर यदि आप इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो हम तो कहते हैं कि पहले अच्छे से सर्वे करें, अच्छे से जानकारी लें, अच्छी तरह से नॉलेज होने के बाद ही इस बिज़नेस में उतरे, क्योंकि इस बिज़नेस में बहुत ज़्यादा लोगों की ठगी हो रही है, लोग परेशान हो रहे हैं। उसका कारण कुछ तो लोग खुद भी है, कुछ कंपनी वाले हैं, कुछ सजेशन देने वाले हैं, बहुत तरह से है। लेकिन सब लोग सब जैसे एक जैसे नहीं होते हैं, सब लोग अलग-अलग होते हैं। आपकी बात करें तो अगर यदि आपको इस काम को करना है तो आप अपने हिसाब से करें, अच्छे से एक बार पहले जांच पड़ताल कर लें, उसके बाद करें, क्योंकि बहुत आसान होता है मशीन लगाना, लेकिन बहुत मुश्किल होता है मशीन को चलाना। अगर यदि आप मशीन को लेते हैं तो लेने से पहले माइंड में ये चीज़ ज़रूर होना चाहिए कि हम मशीन लेने के साथ साथ हमें मशीन को चलाने भी आना चाहिए, क्योंकि अगर यदि आप अगर अपना दिमाग नहीं लगाते हैं, आप खुद से मशीन चलाना नहीं जानते हैं, तो आप परेशान हो जाओगे मशीन लगा के। तो इसलिए आप वैसा काम करो ही मत। अगर यदि आपको लेना है तो पहले कोशिश करो कि आप उस काम को सीख लो, आधा घंटा एक घंटा कम से कम रोज़ जा कर के सीख लो, या दो चार दिन वहाँ रह के सीख लो। सीखने के बाद क्या होगा कि मशीन लगाओगे तो आपको टेंशन नहीं होगा, मशीन आएगा और काम चालू हो जाएगा। क्योंकि जब लोग पूंजी लगा के और जब मशीन नहीं चलता है तो बहुत ज़्यादा माइंड में अजीब तरह की बातें आती है और मन में बहुत तरह की जो है वो उत्पन्न लेते रहती है कि क्या होगा, कैसे होगा, इतना पैसा लगा दिए हैं, बेकार हो गया, हम फंस गए, ये है वो है, कई तरह के नेगेटिव विचार मन में आते रहते हैं। और अगर यदि आपको उन सबसे बचना है तो उसके लिए पहले आप मशीन चलाना सीख लें, उसके बाद मशीन को ले। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।